दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि फेस्बुक में किस तरह से फ्रेंड लिस्ट को छिपाया जाता है ताकि कोई दूसरा आपकी फ्रेंड लिस्ट को चेक ना कर सके तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि Facebook में किस तरह से फिरेंडर लिस्ट को छिपाते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहे हैं So Hi Guys, My name is Mohamed Shabbir and you are watching Mobicom Tips तो बिना किसी देर के चलिए स्टार्ट करते हैं प्रेंडर लिस्ट को छिपाने के लिए सबसे पहले अपने mobile phone में Facebook app को open कर लेंगे और यहाँ पर मैंने पहले से ही login किया हुआ है तो यहाँ पर कुछ आपको इस तरह का interface दिखेगा जब आप open करेंगे तो right side में उपर की तरह 3 lines पे tap करेंगे और जब 3 lines पे आप type करेंगे तो बिलकुल नीचे की तरफ जब scroll करेंगे तो आपको settings and privacy का option दिखाई देगा तो इस पर type करेंगे और इस पर type करने के बाद आपको settings का option मिल जाएगा तो इसे open कर लेंगे और जब आप settings के option पे जाएगे तो आपको नीचे की तरफ scroll करना होगा और जब आप नीचे की तरफ scroll करेंगे तो आपको यहाँ पर privacy section में privacy settings का option मिलेगा तो privacy settings के option को open कर लेंगे तो जब privacy settings के option पे type करके आप इसे open करेंगे तो नीचे की तरफ आपको scroll करना होगा और नीचे की तरब जब आप इस call करेंगे तो how people can find and contact you section में आपको who can see your friend list का option दिखाई देगा और नीचे public लिखा हुआ उसे मिलेगा तो इस option पर आप टैप करेंगे और जब आप इस पर टैप करेंगे तो see more के option पर टैप करेंगे और जैसे ही आप see more के option पर टैप करेंगे आपको यहाँ पर only me का option दिखाई देगा तो आप only me के option पर टैप करके उपर बिल्कुल left side में back arrow पर टैप करेंगे तो यहां से बिल्कुल इस एरो पे टाइप करने के बैक एरो पे और टाइप करने के बाद आप देखेंगे कि जो आपका ये आफशन था पहले पब्लिक था और अब जो है वो only me हो चुका है लेकिन मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि ये सब कुछ करने के बाद जो आपके फेस्बुक एकाउंट की फ्रेंड्स लिस्ट है वो हाइड हो जाएगी लेकिन कोई ऐसा फ्रेंड जो आपका भी फ्रेंड हो और आपके फ्रेंड का भी फ्रेंड हो तो जानी वो मिच् जो आप लोगों को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर इस वीडियो से डिलेटेट आपके पास कोई सवाल है तो उसे आप कमेंट में बता सकते हैं और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए मोभी कॉम टिप्स को सब्सक् करें और गुडबाए